चैनल के सभी दर्शकों को जय श्री कृष्णा, नमस्कार, प्रणाम। शनि ग्रह का कारकत्व और शनि ग्रह जन्म कुंडली में किस राशि में बैठ करके क्या परिणाम देते हैं, इस वीडियो में हम आपके साथ यही चर्चा करेंगे। शनि ग्रह का प्रभाव, मेष राशि में शनि नीच के होते हैं, तुला राशि में शनि उच्च के होते हैं और कुंभ राशि में इनका मूल त्रिकोण भाव रहता है। शनि वास्तव में मंद गति के कारण बदनाम है। जिस राशि में बैठते हैं उस राशि में उसकी गति को धीमी कर देते हैं, इसलिए प्रायः जातक शनिदेव से भयभीत रहते हैं। और है भी सच कि शनिदेव जन्म कुंडली में ही नहीं, जीवन में ये वैसे परम साधक हैं, परंतु श्रापित होने के कारण इनकी दृष्टि में दोष है। इनकी पत्नी ने स्वयं इनको श्राप दे दिया था। तो इस शनिदेव के राशि के ऊपर हम चर्चा करेंगे। और शनि वैसे तो न्याय के देवता हैं, ये किए हुए कर्मों का प्रतिफल तत्काल दे देते हैं, बहुत जल्दी इसका प्रभाव जीवन में पड़ता है। इसलिए आइए हम चलते हैं शनिदेव को पहले मेष राशि के अंतर्गत देखते हैं कि मेष राशि में अगर आपके शनि बैठे हैं तो आपके जीवन में इनका क्या प्रभाव होगा। आपको चार्ट अपना बना लेना चाहिए, जैसे कि हम अक्सर कहा करते, चार्ट के अनुसार उस पे आप अपने शनि ग्रह को देखें किन किस राशि में बैठे हैं, मेष से लेकर मीन पर्यंत। ठीक है, अब हम मेष से मीन पर्यंत एक फील करके आपको बताएंगे, चर्चा करेंगे। जब शनि मेष राशि में होंगे तो यहाँ नीच राशि में होने के कारण जातक के अंदर थोड़ी मूर्खता आ जाती है और यह व्यक्ति बिना विचार के कोई कर्म करता है, अविचारी हो जाता है। मित्र सुख से ये वंचित होता है। अधिकतर ये एकाकी और इसके स्वभाव में थोड़ा कपट रहता है और हमेशा भाग दौड़ भरी जिंदगी में व्यस्त रहता है। ऐसा जातक दुर्बल शरीर रहता है। और यदि हो सकता है कि आपका मेष राशि में शनि हो, आप मोटे हो, तो इसका मतलब ये नहीं कि शनि के कारण शरीर मोटा है ताजा। मेन होता है मानसिक दुर्बलता। कुल मिलाकर के ऐसा जातक दुर्बल होता है।
और लोक विरोधी कार्य करने के कारण ये अशांत चित्त भी रहता है और ये बिल्कुल परफेक्ट इसका प्रतिफल हमने देखा है। इसलिए मेष राशि में शनि होने से जातक के जीवन में इस प्रकार की परेशानियां देते हैं। वृष राशि में जातक को दूसरे की निंदा करने का स्वभाव वाला बना देते हैं। वृष राशि में जब शनि होंगे तो, हालांकि मित्र राशि है, शुक्र की राशि, शनिदेव, परंतु वृष राशि में विशेष तौर से जातक को बुद्धिहीन बनाते हैं, स्त्री और पुत्र प्राप्ति से वंचित करते हैं, स्त्री पुत्र सुख में कमी आती है और सामान्य धनी होता है, बहुत ज्यादा धनी नहीं होता वृष राशिस्थ यदि शनि है तो। और मतांतर से जातक हीन स्त्रियों से, निचली श्रेणी की स्त्रियों से, चरित्रहीन स्त्रियों से संबंध रखने वाला होता है। बहुत जैसे नृत्यांगनाएं होती हैं, वेश्याएं होती हैं, मतलब देह व्यापार आदि करने वाली, वो नीच कर्मरत स्त्रियों के साथ ये संबंध ज्यादा स्थापित करता है, जिसके कारण ये बदनामी हो, बदनामी भी लेता है और कामी भी होता है। यदा कदा उसकी मैत्री अनेक स्त्रियों से देखी जाती है वृष राशि में, क्योंकि शुक्र की राशि है और शनि वहां पर भोगी वृत्ति वाला बनाएंगे। मिथुन राशि में शनि अगर हैं जन्म कुंडली में तो बुध की राशि मिथुन में जातक को संतान, धन और बुद्धि से हीन बनाएंगे। संतान से, धन से और बुद्धि से हीन बनाएंगे। थोड़ा बेशर्मी वाला व्यक्ति होता है अगर शनि बैठे होंगे मिथुन में तो। निसंतान और अव्यवस्थित विचारों के कारण इसकी राइटिंग अच्छी नहीं होती, लेखन अच्छा नहीं होता इसका। क्यों? देखो, मिथुन राशि में शनि मकर राशि से छठे होंगे और षष्ठस्थ तथा कुंभ से पंचमस्थ होंगे। ठीक है, पंचमस्थ होने के कारण जातक को विपरीत बुद्धि तथा कुविचारी बनाते हैं। इसलिए मिथुन राशि में ऐसा मेरे ख्याल से फलादेश होना चाहिए। कर्क राशि चंद्रमा की राशि में शनि का प्रभाव क्या होगा? चंद्रमा अर्थात मां का सुख देने वाला, सुख सुविधाओं को देने वाला चंद्रमा, और इस राशि में बैठ करके शनि मातृ सुख की कमी देंगे।
कभी कभार ऐसा जातक माता और पुत्र के सुख से वंचित हो जाता है। माँ और बेटा के सुख से वंचित हो जाता है, अपनी माँ और अपना पुत्र। और यह व्यक्ति बुद्धिहीन तथा निर्धन होता है। मतांतर से ऐसा जातक शत्रु पर प्रबल होता है, विजय प्राप्त करने वाला होता है और वैभवशाली होता है। तो मतांतर ऐसा क्यों है? कर्क राशिस्थ शनि अपनी राशियों से क्रमशः छठे सप्तम भाव में स्थित हैं, अतः पत्नी से मतभेद या दाम्पत्य सुख में कमी सहज ही संभव है। ठीक है। सिंह राशि में अगर शनि है, सूर्य की राशि, शनिदेव के पिता हैं और उनकी राशि है सिंह, तो सिंह राशि खास तौर से संतान के लिए देखी जाती है। अगर सिंह राशि में सूर्य होंगे तो जातक को पुत्र सुख में कमी होगी। हो सकता है पुत्र हो, लेकिन पुत्र सेवा नहीं करने वाला होगा, दुखी और बोझ ढोने वाला बनाता है ऐसे जातक को। अब वो चाहे ट्रक ट्रैक्टर में ढुलाई करे, चाहे आजकल कोई सिर पे तो नहीं बोझ ढोता, बोझ सिर पे भी ढो सकता है मार्केट वगैरह में। तो ऐसा जातक कलह प्रिय होता है और ये शील रहित होता है। अन्याय तथा स्त्री पुत्र के सुख से ये लगभग ही, मैंने कुंडली देखी और देखा उसमें ये बिल्कुल पाया मैंने। और ऐसा व्यक्ति जो है ना, लेखन कला में कुशल जरूर होता है, इसकी राइटिंग अच्छी होती है। कन्या राशि का शनि जातक को अभिनय बनाता है, विनय नहीं होती, अविवेक नहीं होता, अविनय यानी विनम्रता नहीं होती, कड़वा बनाता है। चंचल और मैत्रता मित्रता में यह व्यक्ति विफल होता है। दोस्ती करना तो चाहेगा लेकिन कोई दोस्त इसको पसंद नहीं करेगा, प्रयास करता है। अल्प पुत्र, अल्प धन, कम संतान, कम धन। कभी कभार ऐसा जातक स्वच्छता प्रेमी ज्यादा ही बन जाता है और यह लेखन कला में ठीक है, बढ़िया होगा। ऐसा जातक स्वच्छता प्रेमी, बलवान और पहरेदार अथवा मुख्य अधिकारी भी होता है, यानी कि खास तौर से डिपार्टमेंट में, पुलिस डिपार्टमेंट में यह व्यक्ति जॉब करता है। तुला राशि, तुला राशि में शनि उच्च के होते हैं, शुक्र की राशि ये भी है। शुक्र की राशि में शनि होंगे तो जातक में कामोद्वेग, कामातुरता और बलवान तो होगा, दान सम्मान, राजा से ये व्यक्ति जुड़ा होता है, राज्य कृपा से जुड़ा होता है, सरपंच, मुखिया, नगर का प्रमुख, धन और सम्मान, प्रतिष्ठा सब कुछ इसके पास होती है। ऐसा जातक अनेक गुणों से संपन्न होता है, कार्यकुशल होता है और अपने क्षेत्र में जिस कार्य को करेगा अग्रगण्य होता है, यानी इसका खूब आदर होता है अपने क्षेत्र में। वृश्चिक राशि का शनि जातक में गोली, बंदूक, अस्त्र शस्त्र, अग्नि, विष तथा शत्रु का भय देता है। शत्रु से पीड़ित और विकल एवं संतान के पक्ष से भी यहां पर शनि का प्रभाव कुछ अच्छा प्रतिफल नहीं देगा। संतान के पक्ष से दुखी होता है। वृश्चिक राशि मंगल की राशि में शनि है, मंगल से शनि की बनती नहीं है, तो क्रूर बुद्धि, क्रोधी स्वभाव और कभी-कभी ऐसा जातक बंधन में देह कष्ट प्राप्त करता है। मतलब जेल खाना, अस्वतंत्रता, किसी कारण बस प्रतिबंधक, फांसी इत्यादि के कारण भी तकलीफ हो सकती है। धनु राशि में शनि, बृहस्पति की राशि शनि, साध जो है ना, जातक को साधक बनाएगा, सदाचारी बनाएगा, यशस्वी बनाएंगे, वैभव संपन्न बनाएंगे और कहीं ना कहीं संतान की ओर से सुखी भी बनाएंगे। धनु राशि में पुत्र और संपत्ति तथा सुख सामग्री, सुख के साधन, श्रेष्ठ सुख कह सकते हैं कि अच्छा सुख मिलता है। ऐसा जातक राज दरबार का प्रतिनिधि सदस्य होता है। कोर्ट कचहरी इत्यादि में अच्छी पैठ होती है। कई जातक सेनापति, मिलिट्री इत्यादि में नगर प्रमुख अथवा समाज के प्रतिष्ठित सम्मानित व्यक्ति होते हैं धनु राशि वाले शनिदेव।
शनि कुंभ राशि अपनी राशि में जातक को नशीला पदार्थ का सेवन करने वाला व्यसनी बनाते हैं। ऐसे व्यक्ति को शत्रुओं से पीड़ा रहती है, कोई ना कोई शत्रु इनके ऊपर हावी रहता है। आलसी और काम काज को आधे पर छोड़ देना, आधा अधूरा छोड़ देने वाला स्वभाव होता है। धनी व्यक्ति होता है, ऐसा जातक छोटे नेत्र होते हैं और नौकर चाकर होने से इस व्यक्ति को सुख मिलता है। खास तौर से देखा जाए तो जमींदारी वगैरह करने वाला ऐसा व्यक्ति, फैक्ट्री लगाने वाला ऐसा व्यक्ति। शनि अगर मीन राशि में है तो जातक को व्यवहार कुशल बनाएंगे, विनयशील बनाएंगे, परोपकारी बनाएंगे, धनवान और सज्जनों का स्नेह अच्छे लोगों के साथ जोड़ेंगे, स्त्री पुत्र का सुख प्राप्त करवाने वाला बनाएंगे, धन और सम्मान से भरा पूरा जीवन देंगे। इस व्यक्ति की वृद्धावस्था सुख और शांति से बीतती है अगर मीन राशि में शनि है तो, और तेजस्वी तथा राजा की तरह बल, प्रताप, सामर्थ्य, शक्तिशाली, वैभव संपन्न जीवन होगा। ये शनि का स्वभाव मेष राशि से मीन राशि पर्यंत है और अगर आपकी राशि में शनि ऐसे हैं तो आपके अंदर मिश्रित गुण अवश्य ही होंगे। वो बात अलग की है कि कोई ग्रह इनके ऊपर शुभ अशुभ दृष्टि या युति के कारण परिणाम बदल दे, अदरवाइज परिणाम में मिश्रण होगा ही होगा। तो वीडियो में कारकत्व पर यही इतना। अगले वीडियो में शनि बारह घरों में क्या प्रतिफल देंगे वो देखना मत भूलिएगा। तो लेते हैं विदा इस वीडियो में, अगले वीडियो में पुनः मिलते हैं शनि का बारह भावों में प्रतिफल। नमस्कार, जय श्री कृष्ण, प्रणाम।